सरोकार।
प्रियंका गांधी का रायबरेली दौरा और अमेठी दौरा रहेगा आज। इस वक्त की बड़ी खबर, प्रियंका गांधी रायबरेली और अमेठी दौरा करेंगी आज। दोनों जिलों में आज से शुरू करेंगी प्रचार प्रसार। वोटिंग तक रायबरेली में डालेंगी डेरा। आपको बता दें प्रियंका गांधी का आज रायबरेली और अमेठी दौरा है, जहां पर वो प्रचार करेंगी। प्रियंका गांधी का रायबरेली और अमेठी दौरा है आज। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का लखनऊ दौरा है आज। आपको बता दें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज लखनऊ आएंगे। शाम पांच बज के पंद्रह मिनट माधव सभागार में समरसता सम्मेलन को संबोधित करेंगे। शाम सात बजे दुबग्गा रिंग रोड फरीदीपुर में जनसभा करेंगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का लखनऊ दौरा है आज। आपको बता दें रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज लखनऊ आएंगे, जहां वो शाम पांच बज के पंद्रह मिनट पर माधव सभागार में समरसता सम्मेलन करेंगे। बसपा बदल सकती है जौनपुर में प्रत्याशी। आपको बता दें बसपा बदल सकती है जौनपुर में प्रत्याशी, सूत्रों के हवाले से यह बड़ी खबर सामने आई है। किसी मुस्लिम प्रत्याशी को दे सकती है टिकट। आपको बता दें कि जौनपुर में बसपा प्रत्याशी बदल सकती है। बाहुबली धनंजय सिंह की पत्नी है बसपा प्रत्याशी। जौनपुर से श्रीकला सिंह है बसपा प्रत्याशी। हमीरपुर से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां तेज रफ्तार ट्रैक्टर और ऑटो की जोरदार भिड़ंत हो गई। हादसे में बाइक सवार की मौत और पांच लोग घायल हो गए। बाइक सवार अधेड़ की मौके पर दर्दनाक मौत हो गई और पांच लोग घायल हो गए। घायलों का इलाज अस्पताल में कराया जा रहा है। ट्रैक्टर चालक ट्रैक्टर छोड़कर मौके से फरार हो गया। सुमेरपुर थाना क्षेत्र के बाकी रोड का ये पूरा मामला बताया जा रहा है, जहां तेज रफ्तार ट्रैक्टर और ऑटो की जोरदार भिड़ंत हो गई, जिसमें एक की मौके पर ही मौत हो गई, वहीं पांच लोग इस हादसे में घायल हो गए। घायलों का इलाज अस्पताल में जारी है। डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य का आज बलरामपुर दौरा। आपको बता दें डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य आज बलरामपुर जाएंगे, जहां वो डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य जनसभा को संबोधित करेंगे।
बीजेपी प्रत्याशी साकेत मिश्रा के समर्थन में करेंगे जनसभा डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य। बलरामपुर के छोटे परेड ग्राउंड में होगी जनसभा। आपको बता दें कि डिप्टी सी एम केशव प्रसाद मौर्य आज बलरामपुर जाएंगे। युवक की गंगा में डूबने से मौत। इस वक्त की बड़ी खबर बिजनौर से है, जहां युवक की गंगा में डूबने से मौत हो गई। शिक्षिका के अंतिम संस्कार में गया था युवक, जहां गंगा में डूबने से उसकी मौत हो गई। काशीराम कॉलोनी रामलीला मैदान में रहता था युवक। मृतक युवक के माता पिता का पहले ही हो चुका है देहांत। पुलिस ने मृतक युवक की बहन को दी घटना की जानकारी। डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक का अमेठी दौरा आज। आपको बता दें कि डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक आज अमेठी दौरे पर रहेंगे। मंत्री स्मृति ईरानी के पक्ष में करेंगे प्रचार प्रसार। ग्यारह बजे करीब डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक पहुंचेंगे अमेठी। गोसाईगंज बाजार पर एक जनसभा कर प्रचार प्रसार करेंगे डिप्टी सी एम। कांग्रेस कार्यालय के बाहर गाड़ियों पर हमला। इस वक्त की बड़ी खबर अमेठी से है, जहां कांग्रेस कार्यालय के बाहर गाड़ियों पर हमला हुआ। स्कॉर्पियो सवार कई लोगों ने घटना को अंजाम दिया है। हमले में गाड़ी में बैठे लोग हुए चोटिल, अस्पताल में भर्ती कराया गया। कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने बी जे पी पर लगाया हमले का आरोप। घायल लोगों को इलाज के लिए कांग्रेसी ले गए अस्पताल। कांग्रेस ने चुनाव आयोग से शिकायत करने की बात कही है। सूचना पाकर मौके पर अपर पुलिस अधीक्षक फोर्स समेत पहुंच चुके हैं। आपको बता दें कि गौरीगंज स्थित कांग्रेस कार्यालय का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। अमेठी से बड़ी खबर, कांग्रेस कार्यालय के बाहर गाड़ियों पर हमला। आपको बता दें कांग्रेस कार्यालय पर गाड़ियों पर हमला का स्कॉर्पियो सवार कई लोगों ने दिया घटना को अंजाम। हमले में गाड़ी में बैठे लोग हुए चोटिल, जिनका इलाज अस्पताल में जारी है।
इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए अमेठी से हमारे साथ संतोष जुड़ चुके हैं। संतोष, क्या कुछ पूरा मामला है?
बता दें कि अमेठी की सियासत इस समय बिल्कुल गर्म हो गई है।
जी।
रात लगभग ग्यारह बजे लगभग आधा दर्जन लोग आए और कांग्रेस कार्यालय के पास खड़ी कांग्रेस की आधा दर्जन गाड़ियों के कांच तोड़ दिए, जिसमें एक कांग्रेसी को पीटा भी गया, जिसकी तहरीर थाने में दी गई है और अज्ञात के खिलाफ तहरीर दर्ज कर दी गई है और कार्रवाई की जा रही है।
जी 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 संतोष, आगे क्या कुछ कार्रवाई की जाएगी?
देखिए क्या होता है आगे, अब तहरीर दर्ज कर दी गई है।
जी संतोष, इसमें कितने लोग घायल हुए हैं?
हाँ, घायल इसमें सिर्फ एक हुए हैं
ठीक है संतोष, इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए धन्यवाद।
जो मौके पर गाड़ी से।
कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने बीजेपी पर हमले का आरोप लगाया है। आपको बता दें, घायल लोगों का इलाज अस्पताल में जारी है। कांग्रेसी ले गए हैं घायलों को अस्पताल। अखिलेश यादव का कन्नौज दौरा है आज। आपको बता दें, अखिलेश यादव आज कन्नौज दौरे पर रहेंगे, लोगों से जनसंपर्क करेंगे अखिलेश यादव। हरदेवगंज सहित कई मोहल्लों में करेंगे जनसंपर्क अखिलेश यादव। करीब तीन बजे सैफई जनपद के लिए रवाना होंगे सपा मुखिया। अखिलेश यादव का कन्नौज दौरा है आज। आपको बता दें, अखिलेश यादव आज कन्नौज दौरे पर रहेंगे, जहां पर वो जनसभा को संबोधित करेंगे, लोगों से जनसंपर्क करेंगे अखिलेश यादव। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ अखिलेश यादव राजेश यादव जुड़ चुके हैं। राजेश, आज अखिलेश यादव का कन्नौज दौरा है, क्या कुछ सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम किए गए हैं? संपर्क नहीं हो पा रहा अखिलेश यादव का आज कन्नौज दौरा। आज अखिलेश यादव कन्नौज दौरे पर रहेंगे, लोगों से जनसंपर्क करेंगे अखिलेश यादव। हरदेवगंज सहित कई मोहल्ले में करेंगे जनसंपर्क सपा मुखिया।
करीब तीन बजे सैफई जनपद के लिए रवाना होंगे अखिलेश यादव। आपको बता दें कि आज अखिलेश यादव दौरे पर रहेंगे कन्नौज में। अखिलेश यादव का आज कन्नौज दौरा रहेगा, जहां पर वो जनसंपर्क करेंगे और उसके बाद सैफई के लिए रवाना होंगे अखिलेश यादव। लोगों से जनसंपर्क करेंगे अखिलेश यादव। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ राजेश यादव जुड़ चुके हैं। राजेश, सुरक्षा व्यवस्था को लेकर क्या कुछ इंतजाम किए गए हैं? अखिलेश यादव आज कन्नौज दौरे पर हैं।
बिल्कुल सपना, अगर बात की जाए अखिलेश यादव की तो अखिलेश यादव लगातार रैलियों पर रैलियां कर रहे हैं और आज अगर बात की जाए तो कन्नौज में आज अखिलेश यादव सवा ग्यारह बजे हेलीकॉप्टर से बोर्डिंग ग्राउंड पहुंचेंगे, जिसके बाद वहां पे जनसभा करेंगे।
जी
जनसभा के साथ साथ में वहां पर गांव मोहल्ले और हरदेवगंज सहित कई मोहल्लों में जाकर जनसंपर्क जनसंपर्क करेंगे करेंगे घर घर जाकर लोगों से मुलाकात करेंगे और चुनाव में दो हज़ार चौबीस के लोकसभा के चुनाव में वहां पर खुद वो वहां पर प्रत्याशी हैं, कन्नौज से प्रत्याशी हैं और खुद वहां पर जीतने के लिए पूरी तरह से दमखम लगा दिए हैं।
जी जी
और उसके अलावा आपको बता दें कि उसके बाद वहां पे जनसंपर्क के बाद करीब करीब लगभग तीन बजे जो है सैफई रवाना हो जाएंगे।
जी राजेश, और कौन कौन साथ में मौजूद रहेगा?
अपना अगर बात की जाए अखिलेश यादव के साथ में तो अखिलेश यादव के साथ में उनके पॉलिटिकल वहाँ के जो स्थानीय पॉलिटिकल लीडर हैं, सारे पॉलिटिकल लीडर के साथ में उनके जो भी वहाँ पे कार्यकर्ता हैं, कार्यकर्ताओं के साथ में वो लगातार जनसंपर्क करेंगे।
जी जी
और उनके जनसंपर्क के साथ साथ में आपको बता दें कि वहाँ पे सुरक्षा व्यवस्था की अगर बात की जाए तो जाहिर सी बात है कि जिस तरीके से उनका जनसंपर्क होगा उसी उसी के साथ में उनकी सुरक्षा व्यवस्था के भी वहाँ पे पुख्ता इंतजाम किए गए हैं।
जी राजेश, इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए धन्यवाद। बिजली विभाग की लापरवाही से व्यक्ति की मौत, ये इस वक्त की बड़ी खबर कुशीनगर से सामने आ रही, जहां हाई वोल्टेज लाइन की चपेट में आकर व्यक्ति की मौत हो गई है। कई घरों के बिजली उपकरण जले हैं। आपको बता दें कि इस घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई है। कसिया थाना क्षेत्र के मुड़ेरा रतन पट्टी की ये पूरी घटना बताई जा रही है। इस वक्त की बड़ी खबर कुशीनगर से है, जहां बिजली विभाग की लापरवाही से एक व्यक्ति की मौत हो गई है। हाई वोल्टेज लाइन की चपेट में आकर व्यक्ति की मौत हुई है।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
प्रॉब्लम्स थी जो अंदर मेरे को स्टेप्स चढ़ते हुए प्रॉब्लम थी, वो अब I think so is seventy percent is improved. ठीक है, मेरे को एंकल में प्रॉब्लम थी एंड मेरे को कहना नसेस कहना मसल्स प्रॉब्लम थी, जो मसल्स में काफ़ी पेन रहती थी, जो अब की इस टाइम पर एक बार ही मैंने लिया, मैं लास्ट टाइम आया था, उसके बाद में अब दोबारा आया हूँ तो ऐसे सेवेंटी परसेंट is improved, जो, जो कि डॉक्टर नहीं कर सका। मैंने ग, हाँ मतलब मैं गंगा राम के हॉस्पिटल के डॉक्टर से तकरीबन दो साल तक ये ट्रीटमेंट करा था कि उनको समझ ही नहीं आया ये प्रॉब्लम क्या है। That is अब बेटर है।